Hello everyone, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है 18 तारीख का और अभी ना सुबह के 11 बजे हुए हैं। तो आज के वीडियो की शुरुआत थोड़ा सा लेट से हुई है क्योंकि जैसा कि डेली आप लोग देखते हैं मेरे जितने भी काम होते हैं ना वो लगभग 9 बजे तक हो जा, हो जाते हैं, जो कि मैं डेली वीडियो में दिखाती हूँ आप सभी को। सुबह वही बस साफ़ सफाई, नाश्ता वगैरह और बस यही सारा काम रहता है। और इसके बाद जो एक दो घंटे का टाइम बीच में बचता है ना नाश्ते के बाद का, 9 से लगभग 11 बजे का जो टाइम होता है ना, उस टाइम पे मैं अपना थोड़ा सा वीडियो का काम करने लगती हूँ। और क्योंकि उस टाइम पे कोई नहीं होता घर पे, मैं अकेली रहती हूँ, तो आराम से सुकून से अपना वीडियो का काम करती हूँ। तो आज क्या हुआ कि मैं थोड़ा सा सो गई, मेरी आँख लग गई और मुझे पता ही नहीं चला। फिर मैं देखी तो अभी ना 11 बज गए थे और मैं आज कपड़े भी नहीं डाली थी सूखने के लिए। और आज ना बहुत अच्छी वाली धूप निकली हुई है, एकदम मस्त वाली। और बारिश के बाद जब इस तरीके की धूप निकलती है ना तो मन बड़ा खुश हो जाता है। और मतलब हर जगह ना पानी पानी हो रखा था और उसके बाद जब इस तरीके की खिली खिली सी धूप निकलती है तो देखने में बड़ा अच्छा लगता है। फिर मैं जब उठी देखी तो धूप भी बहुत तेज़ थी। तो जो कपड़े मैं धुली थी ना सुबह में वो रखे रह गए थे, उनको मैं सूखने के लिए नहीं डाली थी। तो फिर फटाफट से मैंने डाल दिए कपड़े और धूप तेज़ है तो ये सूख जाएंगे, कोई टेंशन नहीं है। और इसके बाद फिर तुरंत आ जाती हूँ किचन में। और किचन में भी थोड़ा सा काम अभी मेरा बचा हुआ था, तो ये तो छोटा मोटा काम रहता है, ये मतलब नाश्ते के बाद फिर मैं जल्दी जल्दी से निपटा लेती हूँ, इतना ज़्यादा इसमें रहता नहीं है, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तो मुझे करनी थी किचन की सफाई, मतलब ये जो प्लेटफॉर्म है और गैस चूल्हा है ना, काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा सा हो गया था, जो कि 3-4 दिन लगभग एक हफ्ते में तो हो ही जाता है बहुत ज़्यादा गंदा। तो जब गंदा हो जाता है ना तो इसमें काम करने का बिल्कुल भी मन नहीं होता है। तो फिर आज मैं इसको साफ़ कर ले रही हूँ और ये काम मैं सुबह नाश्ते के बाद ही करती हूँ, ना तो रात में करती हूँ डीप क्लीनिंग यहाँ की और ना ही लंच टाइम में, मैं इसी टाइम पे करती हूँ क्योंकि इस टाइम पे काम थोड़ा सा कम रहता है किचन में, तो इसीलिए मैं इस टाइम पे इसको साफ़ कर लेती हूँ। तो बस ये प्लेटफॉर्म और जो गैस चूल्हा है ना, यही ज़्यादा गंदा हो रखा था, इसको मैंने साबुन से धो लिया है जिससे मैं बर्तन साफ़ करती हूँ। तो विम बार से ही मैंने इसको चमका दिया है, पूरा प्लेटफॉर्म और गैस चूल्हा अच्छे से मतलब साफ़ कर लिया है। और इसके बाद अब साफ़ कर लेते हैं बर्तन। तो जो बर्तन थे ना वो बहुत ज़्यादा नहीं थे, फटाफट से मैंने थोड़े से बर्तन थे नाश्ते वाले, वो मैंने साफ़ कर लिए हैं।
और अब जो है धीरे धीरे करके समय थोड़ा ज़्यादा हो गया था और टाइम हो गया था लंच बनाने का। तो ज़्यादातर तो मैं लंच के टाइम पे सब्ज़ी नहीं बनाती हूँ, मैंने अक्सर बताया है आप सभी को। सुबह में जो भी मैं बनाती हूँ ना, थोड़ा सा वो मतलब कितना भी कम बनाओ लेकिन वो थोड़ा सा बच ही जाता है और दोपहर में फिर इतना ज़्यादा सब्ज़ी किसी का खाने का मन नहीं होता। तो आज तो मुझे बनाना पड़ेगा क्योंकि आज करेला मैं बना रही हूँ। तो ये जो करेला है ना, ये तीन चार दिन का हो गया है और इसको बनाने का बिल्कुल मौका ही नहीं मिल रहा था। कभी कुछ कभी कुछ, अभी इडली वगैरह चल रहा था ना, तो ये करेला रखा रह गया था फ्रिज में। और करेला अगर ना बनाओ जल्दी तो ये बहुत जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं। तो आज मैं इसको बना रही हूँ और करेला मैं लंच के टाइम पे ही बनाती हूँ क्योंकि सुबह की सब्ज़ी जो रहती है ना तो बच्चे फिर खा लेते हैं, वरना बच्चों का नखरा शुरू हो जाता है अगर सिर्फ करेला दे दो तो। तो इस वजह से मैं इसको लंच टाइम में ही बनाती हूँ। तो बस यहाँ पे मैंने करेला कट कर लिया है और ये ढाई सौ ग्राम है और साथ ही तीन से चार प्याज काट लिया है मैंने बड़े पीसेस में। तो करेले की सब्ज़ी मैं बहुत सिंपल तरीके से बनाती हूँ और ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं आती है। तो ऑयल गरम करके इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन और जीरा से तड़का लगा देंगे और हरी मिर्च डाल देंगे। इसके बाद इसमें ये कटे हुए करेले डाल देंगे और करेले को बहुत अच्छे से पका लेना है। जब ये आधा पक जाए इसके बाद इसमें ये प्याज डालना है। तो फिर इसको मीडियम आंच पे पका लेना है। प्याज को बाद में ही डालना है ताकि प्याज हल्की सी कच्ची रहेगी तो अच्छा लगेगा। अगर आप प्याज पहले डाल देंगे तो प्याज जल सी जाएगी तो फिर करेले का टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। और इसी तरीके से मैं बनाती हूँ ये करेले की सब्ज़ी। और हल्दी और नमक बस मैंने इसमें डाला है, थोड़ा सा धनिया पाउडर, और इसके अलावा मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है, ना आमचूर पाउडर ना ही और कोई मसाले वगैरह मैंने इसमें नहीं डाले हैं। तो करेले की सब्ज़ी बन गई है। और फिर लंच वगैरह हमारा हुआ और इसके बाद मैं अभी मिल रही हूँ शाम के लगभग साढ़े पाँच बजे। और आजकल ना दिन सच में छोटा लगने लगा है, ऐसा लग रहा है कि दिन छोटा होने लगा है क्योंकि साढ़े पाँच बजे लगभग यहाँ पर तो धूप बिल्कुल भी नहीं रहती है, जो कि शाम के छः बजे तक यहाँ पे धूप रहती थी। तो बहुत हल्की हल्की सी धूप यहाँ पे थी। और अब मैं अपने शाम के सारे काम यहाँ से स्टार्ट करूँगी। और आज मैंने आप सभी के साथ में अपना दोपहर से लेकर के रात तक का पूरा जो रूटीन है वो शेयर किया हुआ है। तो यहाँ पर अब शाम के मेरे छोटे मोटे काम होंगे जो कि मैं डेली ये काम करती हूँ। और जो कपड़े मैं दोपहर में डाली थी ना सूखने के लिए, तो इनको मैं उतार करके अंदर रख दूँगी और इसके बाद मैं करूँगी घर की सफाई। तो सारे कपड़े अभी मैंने अंदर रख दिए हैं और उनमें से ना हल्के हल्के से नमी थी कपड़ों में, मतलब पूरी तरीके से कपड़े नहीं सूखे थे क्योंकि दोपहर में ना बारिश फिर से आ गई थी, थोड़ी देर के लिए आई थी। तो मैं सारे कपड़े निकाली और फिर दोबारा से जब मैं बालकनी में वापस से कपड़े डाली ना तो फिर मुझे थोड़ा सा लेट हो गया। इस चक्कर में कपड़े अच्छे से नहीं सूख पाए हैं, बहुत हल्की हल्की सी नमी रह गई है। तो इनको मैं बाद में सुखाऊंगी। सबसे पहले मैं कर लेती हूँ सफाई, क्योंकि शाम हो जाएगी, अंधेरा होने से पहले एक बार मैं झाड़ू मार लेती हूँ यहाँ पर। और बच्चे जैसे घर पे रहते हैं ना, यहाँ पे हॉल में टीवी देखते रहते हैं, तो अन्या कभी नमकीन कभी कुछ उसका जैसे चलता रहता है ना, तो कभी इधर उधर गिर जाता है और फिर उसमें चींटियाँ आ जाती हैं। तो मुझे शाम को एक बार इस हॉल में सफाई करनी पड़ती है और मैं पूरे घर की सफाई नहीं करती हूँ शाम के टाइम पे, सिर्फ इस हॉल में ही बस झाड़ू मारती हूँ और सारी चीज़ें अरेंज कर देती हूँ। तो बस वही मैं यहाँ पे झाड़ू मार लेती हूँ और जितना भी कूड़ा कचरा है वो मैं बाहर निकाल दूँगी। और घर की सारी चीज़ें यहाँ पर हॉल की जितनी भी है सब मैंने व्यवस्थित कर दी है। और अन्या यहाँ पे बैठी हुई है, पढ़ाई कर रही है, दोनों बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। इस समय इनका एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है हाफ ईयरली, तो दोनों पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन मैं दोनों को अलग-अलग बैठाती हूँ। जैसे अन्या यहाँ पे बैठी है ना हॉल में और आरुष अंदर वाले रूम में, आ, मतलब ऐसे अलग-अलग मैं जानबूझ करके बैठाती हूँ, नहीं तो फिर दोनों में झगड़ा हो जाता है, तो पढ़ाई कम और लड़ाई ज़्यादा होती है। तो इसीलिए मैंने दोनों को अलग-अलग बैठाया है। और एक कमेंट आया था बच्चों के लिए कि आपके बच्चे ट्यूशन नहीं पढ़ते क्या? तो बिल्कुल भी नहीं, मेरे बच्चे ट्यूशन कभी भी नहीं गए। जब से स्कूल इनका स्टार्ट हुआ, कहना चाहिए नर्सरी क्लास से, कभी भी मैंने बच्चों को ट्यूशन नहीं भेजा है। ज़रूरत ही नहीं पड़ी कभी, क्योंकि हम लोग घर पे खुद ही ध्यान देते हैं। पहले मैं ज़्यादा ध्यान देती थी, लेकिन अभी जब से मेरा भी थोड़ा सा काम रहता है, जैसे वीडियो का भी रहता है और घर का, तो हस्बैंड मेरे पूरा ध्यान देते हैं बच्चों पे। और वैसे तो दिन भर बच्चों का स्कूल में ही निकल जाता है, लेकिन जो शाम का टाइम होता है तो शाम को मैं जैसे बिजी हो गई अपने किचन के कामों में, बाकी और कामों में, तो फिर हस्बैंड ध्यान देते हैं बच्चों को। आ, मतलब आ, जो बच्चों की पढ़ाई है ना तो वो हस्बैंड ही कराते हैं पूरी तरीके से, कहना चाहिए। तो इसलिए बच्चे ट्यूशन नहीं जाते हैं, हमने कभी सोचा ही नहीं ट्यूशन के बारे में। और बस यही बताना था आप सभी को। और देखिए ये सारा काम करने के बाद तुरंत से मैं लग गई थी सब्ज़ी कट करने में, क्योंकि अभी ना थोड़ा टाइम है और जैसे जैसे शाम हो जाएगी, अंधेरा हो जाता है, तो थोड़ा सा ना आलस आने लगता है। और आलस सिर्फ सब्ज़ी काटने के लिए मुझे आता है, तो मैं कोशिश करती हूँ कि सब्ज़ी जल्दी से काट करके और रख देती हूँ पकने के लिए। इसके बाद जो भी संध्या बाती वगैरह करनी होती है वो मैं बाद में हाथ पैर वगैरह धुल करके फिर करती हूँ। तो यहाँ पे सब्ज़ी मैंने रख दी थी और आज मैं सब्ज़ी कट करी हूँ गिलकी की, नेनुआ जिसको कहते हैं। तो आज मैं नेनुआ की सब्ज़ी बनाई हूँ और नेनुआ की सब्ज़ी भी बहुत पसंद करते हैं मेरे यहाँ। आरुष को बहुत पसंद है, सबसे ज़्यादा आरुष को और मेरे हस्बैंड को, दोनों लोग को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो सब्ज़ी मेरी लगभग मैंने रख दी है, वो पकने ही वाली थी। और जब तक मैं आ गई थी शाम की दिया बाती करने, और अंदर में जो भगवान है इनकी भी पूजा करेंगे और जो बाहर तुलसी माता है ना उन पे भी दिया एक जला देते हैं शाम के टाइम पे।
तो इतना सब करते करते मेरी सब्ज़ी भी पक गई थी। आटा वगैरह गूँथ करके मैंने रख दिया था, लेकिन अभी बच्चे पढ़ाई कर रहे थे, अभी किसी को भी खाने का मन नहीं था। तो जब सब लोग खाना खाने के लिए बोलेंगे तभी मैं गर्मा गर्म रोटियां बनाऊंगी। और जब तक मैं आ गई थी थोड़ी देर के लिए बालकनी में, शाम के टाइम भी अच्छा लगता है क्योंकि घर के अंदर भी रहते रहते ना थोड़ा अजीब सा लगने लगता है, इसलिए मैं शाम के टाइम पे थोड़ा सा बालकनी में आ जाती हूँ। ज़्यादा देर के लिए नहीं, लगभग दो से पाँच मिनट के लिए, बहुत होगा तो थोड़ी देर के लिए मैं बैठ जाती हूँ वहाँ पे। और मुझे वहाँ पे ना चंद्रमा दिख रहे थे, बहुत सुंदर लग रहे थे, तो वही मैं दिखा रही थी आप सभी को। और इस वीडियो में शायद उतना अच्छा नहीं दिख पा रहा था, लेकिन रेड कलर के थे, बहुत प्यारे लग रहे थे। तो बस आ जाते हैं अंदर। और यहाँ पे जो कपड़े मैं निकाली थी ना, जो थोड़े थोड़े से गीले हैं, तो कुछ कपड़े तो सूख गए थे लेकिन कुछ कपड़े गीले रह गए थे, जिनको मैं यहाँ पे चेयर में डाल दूँगी। और ये वाली चेयर भी दो तीन दिन से ना इसी वाले रूम में रखी रह गई है, क्योंकि अभी कंटिन्यू कपड़े सुखाने का काम हो रहा है, तो इसलिए मैंने इसको हटाया ही नहीं है। अब तो हो सकता है मौसम अभी बदल भी गया है, तो फिर मैं कल इसको हटा दूँगी यहाँ। और इतना सब करने के बाद फिर मैं वापस से किचन में आती हूँ, क्योंकि सबके खाने का टाइम हो गया था और टाइम अभी बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है, लगभग आठ बज गए थे। तो आठ बजे तक मैं बच्चों को खाना दे दूँगी। और वैसे भी जब स्कूल का टाइम होता है तो हमेशा मैं कोशिश करती हूँ कि बहुत ज़्यादा अगर लेट हुआ तो साढ़े आठ तक मैं बच्चों को खाना खिला दूँ, ताकि ये टाइम से सो जाएँ। लेकिन अभी इनका एग्ज़ाम भी चल रहा है, जैसे स्कूल से आते हैं तो फिर से पढ़ाई में लग जाते हैं, तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि उनको और पहले दे दूँ खाना। तो क्या है ना कि बच्चों की नींद भी पूरी तरीके से पूरी होनी चाहिए, क्योंकि पढ़ाई का स्ट्रेस रहता है ना, तो इस तरीके में थोड़ा सा इन सब चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चों को भी टेंशन रहती है ना पढ़ाई की, और अभी जैसे एग्ज़ाम आने वाले हैं तो उसमें थोड़ा सा तो और ज़्यादा टेंशन हो जाती है, तो इसलिए इनको टाइम से खाना वगैरह खिला दिया है मैंने आठ बजे। और इसके बाद फिर यहाँ पे दूध गर्म करके दे दूँगी ताकि ये टाइम से सो जाएँ। और बाकी जो भी मेरे काम है वो मैं करती रहूँगी, क्योंकि बच्चों का क्या है ना कि अगर थोड़ा सा लेट हुआ तो इनको फिर नींद नहीं आती है, और जितना ज़्यादा लेट होता जाता है ना रात में, उतनी ज़्यादा इनकी नींद गायब हो जाती है, इसलिए समय पे इनको सुलाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सोने से पहले अब मैं आ गई हूँ अन्या के हेयर में ऑयल करने के लिए, और बहुत अच्छे से मैं अभी मसाज करूँगी इसके सर पे, ताकि इसको ना अच्छे से नींद आ जाए, क्योंकि जब भी मैं इसके बालों में ऑयल लगाती हूँ या ऐसे मसाज करती हूँ ना सर पे, तो फिर अन्या को जल्दी नींद आने लगती है, मतलब ऐसे जादू सा हो जाता है। तो इसलिए मैं बैठी थी कि दो मैं तुम्हारे बालों में ऑयल लगा देती हूँ ताकि तुमको बहुत अच्छी वाली नींद आ जाए। और ये अभी भी पढ़ाई कर ही रही है, आरुष तो सो गए हैं लेकिन अन्या अभी भी पढ़ाई कर रही है। बस अभी ये लास्ट ही है, इसके बाद ये चली जाएगी सोने के लिए और मैं आ जाती हूँ फिर किचन के अपने काम करने के लिए। और अन्या के हेयर ना अब थोड़े थोड़े से बड़े भी हो गए हैं तो अच्छे लग रहे हैं, और उसको शौक़ भी है थोड़ी लॉन्ग हेयर के, मतलब मुझे ना बालों को बढ़ाना है अभी मम्मा मत कटवाइए। पहले तो काफ़ी ज़्यादा छोटे थे, बहुत ज़्यादा छोटे थे, लेकिन अभी धीरे धीरे करके बढ़ रहे हैं। और अन्या के हेयर ऐसे वाले हैं कि जल्दी बढ़ते नहीं हैं, इनकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा तेज़ी से नहीं होती है। एक होता है ना, एक बालों का जो टाइप होता है, तो उस टाइप के अन्या के हेयर है, बहुत जल्दी नहीं बढ़ते हैं। लेकिन ऑयल वगैरह मैं लगाती रहती हूँ इस तरीके से, और थोड़ा सा ध्यान दो तो ये हो जाता है, मतलब बाल बढ़ जाते हैं। तो फ़िलहाल अभी मैंने इसके बालों में अच्छे से मसाज कर दी है और इसके बाद फिर अन्या को मैंने भेज दिया सोने के लिए। और मैं यहाँ पर अपने किचन के काम में लगूँगी। तो किचन की सफाई करनी है मुझे, जो कि मैं डेली ही करती हूँ रात में सोने से पहले। और अपने किचन की सफाई हमेशा मतलब रात में सोने से पहले सफाई करके ही सोना चाहिए। किचन गंदा बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए, चाहे कोई और काम हो या फिर ना हो, लेकिन इस काम को कभी नहीं भूलना चाहिए। मैं इस चीज़ को हमेशा फॉलो करती हूँ, चाहे वो ठंडी का मौसम हो या फिर गर्मी का मौसम या फिर बारिश, कुछ भी हो जाए, लाइट कट जाए, लेकिन मैं किचन की सफाई हमेशा करके ही सोती हूँ। रात के जो बर्तन होते हैं वो तो धुलते ही हैं, लेकिन यहाँ पर जो प्लेटफॉर्म की सफाई है और सिंक की सफाई और नीचे जो फ़र्श है, फ़र्श को भी कभी नहीं भूलती, क्योंकि ना यहाँ पे भी थोड़ा बहुत आटा गिर जाता है जो कि पैर में चिपक करके फैल जाता है और चींटियाँ वगैरह और भी बहुत सारे कीड़े वगैरह आने के चांस रहते हैं जब भी कुछ खाने पीने की चीज़ यहाँ पे गिरी रहती है। तो इसलिए किचन को हमेशा साफ़ करके ही सोना चाहिए। और देखिए यहाँ पे मैंने कर दी है किचन की सफाई, पूरा किचन जो है साफ़ सुथरा हो गया है, चीज़ें अपनी जगह पे रखी हुई है, ऊपर से नीचे तक पूरा किचन साफ़ सुथरा हो गया है। तो बस यहाँ पे सबसे लास्ट काम था मेरा अभी बादाम वगैरह भिगा करके रखना, जो कि अभी मैंने स्टार्ट किया है काफ़ी टाइम के बाद। पहले मैं ये काम करती थी लेकिन अभी ना कुछ महीनों से भूल जाती थी, तो अभी मैंने फिर से ये स्टार्ट किया है। कुछ बादाम, लगभग चार चार बादाम है सभी के लिए गिन करके, और थोड़े से किशमिश एक एक चम्मच सभी के हिसाब से, और दो दो अखरोट। तो बस इतना ये सब पानी में भिगा करके और मैं रख दूँगी। और सुबह जब बच्चे स्कूल जाएंगे तो फिर मैं छील करके उनको दे दूँगी सुबह खाली पेट। तो चलिए अब आज का सारा काम मेरा हो चुका है और रात के लगभग दस बज गए हैं, इतनी देर तक मेरे सारे काम हो चुके हैं। और आज का ये व्लॉग भी मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में। Thanks for watching, bye bye, take care, good night.